इस यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे इस चैनल पे आपको बैंक, SSC, रेलवे, डिफेंस और अन्निस अभी कंपटिटिव एक्जामनेशन के मैथ पेपर की तेयारी कराई जाती है इस ऑनलाइन क्लास में आपको चप्टर वाइज मैथ बताया जाता है शाथ ही साथ टेस्ट स्रीज पे भी हम लोग मिलजुल के काम करेंगे और उस टेस्ट स्रीज की जब हम लोग स्रुवाद करेंगे तो उसकी जानकारी आपको शमय समय पर दी जाएगी आईए आज हम लोग अपना पहला क्लास शुरुवाद करते हैं और पिछले दिन इंट्रोड़क्शन क्लास में हम आपको बताये थे कि फस्ट चैप्टर जो हम लोगों का होगा एडिशन एंड सब्स्ट्रैक्शन सैक्शन ए का सैक्शन ए बी सीडी सुप से हम लोग सिलेबस में लिखे हुए थे पिछले क्लास में और आपको बताये थे कि सैक्शन ए और सैक्शन बी की सुरुवाद हम लोग एक साथ करेंगे और जो लोग बेसिक जिनका कमजोड है वो तो सुरुवाद से ही काम करेंगे जिनका बेसिक बहुत बहतर है वो section B से काम का starting कर सकते हैं लेकिन section A वो लोग भी समय निकाल के अवसे देख लेंगे आईए हम लोग अब शुरू करते हैं section A का पहला chapter जो simplification के अंतर गताता है और उस chapter का नाम है हम लोगों का addition and subtraction जोड एवम घटाओ हम लोग जोड एवम घटाओ आज के date में भी अगर देखें तो सारे examination में महत्पृण स्थान रखता है और हर एक जगह आपको इससे question मिलेंगे चाहे वो सामानी संक्या का जोड घटाओ हो डिश्मल का हो जाए विन का हो जाए रैक्रिंग का हो जाए आपको जोड घटाओ से related question हमेशा examination में मिलते ही मिलते हैं आइए इसे की सुरुआत हम लोग करें अब तो एडिशन और सब्स्ट्रेक्शन में को हम लोग तीन पार्ट में बांट के पढ़ेंगे पहले हम लोग के वल एडिशन के बारे में देखेंगे फिर हम लोग के वल सब्स्ट्रेक्शन के बारे में सिखेंगे और तब लास्ट में हम लोग एडिशन और सब्स्ट्रेक्शन को कमबाइंड करके question को बनाएंगे यानि एक ही question में plus भी हो हो और minus भी हो तो उसका काम कैसे करेंगे फास पढ़ेंगे सबसे पहले देखें सीखेंगे सामानी संख्या के वारे में उसके बाद हम लोग सीखेंगे दश्रमलव संख्या के वारे में उसके बाद हम लोग सीखेंगे भिन्न संख्या के वारे में और उसके बाद हम लोग सीखेंगे मिश्रत संख्या के वारे में और फिर ह पांच टाइप का नंबर से होता है जिसका हम लोग कोई भी mathematical operation करते हैं गनितिय क्रिया करते हैं गनितिय क्रिया के अंतरगत आपका जोड आ गया गटाओ आ गया गुना आ गया भाग आ गया वर्ग आ गया घान आ गया वर्गमूल आ गया गया इन सारी संख्याओं का किया जाता है तो पहले हम लोग इन संख्या से थोड़ा सा पड़िचित हो लें स कई संख्या को कोढ़ें ते को होता है वह दो अंकों वाला हो तीन अंकों संख्या को बात देस्मल संख्या आप वैसे भिन को कहते हैं जिसका डिनोमिनेटर 10 या 10 के घातका होता है सब पे बारें आगे हम लोग चर्चा करेंगे लेकिन अभी यहां से कहें जिसे कोई नंबर है और उसमें देखें यह पॉइंट मौजूद है देस्मल बिंदू मौजूद है इसी को हम हम लोग डेसिमल नंबर के नाम से जानेंगे यानि इन टाइप के संख्याओं का एडिशन हम लोग दसमलब वाले में सीखेंगे फ्रेक्शन अगर देखें तो भिन वह इसा सारह संख्या को आप कहते हैं जिसको पी वाई क्यू के रूप में लिखते हैं और साथ ही साथ करेंगे हम लोग पहले तो भी पी वाई क्यू का रूप देखें इसी को हम लोग क्या करेंगे भिन्न कहें उसके बाद मिस्रित संख्या कहते हैं जिसमें पुर्णां का भी पार्ट होता है उसी को हम लोग जानते हैं मिस्रित संख्या के रूप में और लास्ट में हम लोग के बारे में जानेंगे जब डेस्मल विंदू के बाद एक या एक रादिक बार बार रिपीट होने लगता है तो ऐसी संक्याओं को हम लोग आवर्त शंक्या कहते हैं पुन्रा बृत्द संक्या कहते हैं इसमें को अप इडेकरिंग डेस्मल नंबर से कहते हैं तो इन सारे पहला जो हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे शामाननी संक्याओं का जोड आज एडिशन आप नेचुरल नंबर करें तो आप लोग यहां हेडिंग एक बना लेंगे शामाननी संक्याओं का जोड इसको आप जनरल नंबर कहलें या फिर नेचुरल नंबर कहलें जो भी आप लिखना चाहें तो सामाननी संख्याओं का जो यह पहला टॉपिक हम लोगों का होगा अब इसमें सामाननी संख्या अगर देखें फार एक्जामपल हम लोग पहला कोश्चन देखें मान लिजे रहता 357 पलस 618 पलस 139 इस एक्वल टू आट यह आपको कोश्चन दे दिया तो इस रूप से आपको पता है कि एडिशन जब भी होता है तो सेम पलेस वाले डिजिट को सेम पलेस वाले डिजिट में जोड़ा जाता है यह आपको पता है नंबर्स के बारे में तरना कि यहाँ देखें इस पलेस पे जो रहता है इसको हम लोग बोलते हैं यूनिट सकता है नंबर को लिखना जानते है आप वैसे इस सार principal के वारे में जानकारी आपको झनानके बतलाएगे तो हम आपको बारी बारी सारे प्लेस का नाम भी लिखेंगे ज़ानते हैं एक मंजह कि आपको शिकला को कि यहां देखे एकाई हुआ फिर यह लिफ्ट साइड आप बढ़ते जाएंगे और प्लेस का नाम बदलता जाएगा एकाई है फिर दाई है फिर सैक्रा है सैक्रा के उपर अगर जाएंगे लिफ्ट जाएंगे तो फिर हजार मिलेगा उसके बाद 10,000 का प्लेस मिलेगा उसके और लूर कि करोड लूर करोड तो इस रूप से प्रक्रिया को आगे बढ़ाते जाते हैं प्र आप शंक महासंक तक इस रूप में लोग लगास्ट बढ़ते जाएंगे उसे को अगर आप देखें तो उसका दो-दो मापन पद्धती होता है नंबर सिस्टम में सिखेंगे हम लोग ततकाल इकाई दहाई से क्राल हजार दस हजार इससे काम करेंगे इकाई में कहुंसा डिजित जूतेगा इकाई इस से कहा केतके नहीं तो इकाई सेक्टन है यहां कितना है नौ तो इकाई को अगर हम एड करेंगे तो शात हुआ और आट हुआ इसको अगर अपएड करते हैं तो पंद्र हो जाएगा। और पंद्रह में पिर देखे आपको जोड़नीं। SUS rules नहीं. यदि आप हารपनी को एकाई शोप्ते हैं क्योंस सुप्ते अजे और 24 सी युका वा देखिए 20 हीकाई और पलस में देखिए हो गया 4 हीकाई तो यह जो 4 हीकाई है यह हम लोग लिखेंगे और साथ ही साथ यह जो 20 हीकाई है तो 10 हीकाई के बदले एक दहाई अगर है तो 20 हीकाई के बदले कितना हो गया दो दहाई हो गया तो दो दहाई हम अगले प्लेस पे एड़ करते हैं बेसिक रूप से यह उसका कॉंसप्ट है लेकिन हम लोग इतना नहीं काम करके डिरेक्ट इसको इस रूप से करेंगे कि जैसे ही 24 आया तो इसके एक आई प्लेस पे चार है तो चार को लिख देंगे और यहां देखे क्या बचा हुआ था हमारा दो तो दो को अ लोग लिखते हैं यहां इकाई प्लेस पे एक है तो एक लिख लेंगे फिर बचावार जाएगा एक फिर उसको अगले अंक में यहां सुरात करने से पहले ही आड़ कर लें तो यह तीन है और एक को जोड़ेंगे तो तीन और एक कितना होगा जार अब चार में आप छे को ज जोड़ेंगे तो यह आ रहा आ जाएगा इस रूप से हम लोगों का एंसर हुआ एक हजार एक सव चौदा वान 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 फोर यह हमारा समानी संख्याओं का जोड़ है और एक दो कोश्चन अभी देखें हम लोग पहले अब यहां देखिए लग लिख के 568 पलस 78 पलस 9 सब पूज करें अगर हमको यह एड करना होता कहानी सब जगाए एक ही जैसा है यहां से करेंगे आठा शोलह नव पचीश के बदले देखिए पांच लिख लेते हम लोग दो बच जाता फिर छे दो आठा हो जाता आठ में साथ को आप जोड़ेंगे पंदरह के बदले पांच ल पर पलस में रखते हैं 89 एज एक वाट लिखे रहती है इसको अगर आप एड करते हैं यहां से हम देखें एक और पांच छे हो जाएगा च्छे में नो को जोड़ेंगे तो पंदरह हो जाएगा देश टेक बच बच गया फिर यहां से जोड़ लें साथ और एक आठ अठ हो जोड़ेंगे 14 हो जाएगा और 14 में आठ को आप जोड़ते हैं तो 12 आएगा इसके बदले आप दो लिखेंगे बचे गा भी 2 तो अप मन में समानी संक्याओं को जोड़ने का तरीका है सभी लोग अवगत होंगे हम लोग इस टेप 22 बेसिक रूप से जब काम चुरुआत किये हैं तो यहां से चलते हैं अब आजाए इसी में एक इस पे स्पेसलाइज कुश्चन बनता है इस पे स्पेसलाइज कुश्चन देके क्या कहता है कि अभी हम दें 4444 पलस कर लेते 444 फिर पलस कर लेते 44 पलस कर लेते 4 is equal to लिए लेते हुआ कहानी तो जो हम लोग सिखे उस दूप से हो ही सकता है चार चार आठ चार बारा चार शोला ऐसे करके काम किया जा सकता है लेकिन सेम डिजिट रिपीट अगर होता है यदि आप कोई एक ही संक्या को कोई एक ही अंको बार बार जोड़ते हैं तो वहीं से देखे गुना बनता है तो चार गुना तो घुने तो फिर ताही प्लेस पर जाएंगे तो चार कितने बार मिलेगा तेन बार तो फिर सेकरा के पलेस पर जाएंगे तो ॉजय को आठे यए उजय कहाई गेए थ्वर 17 पूं जा और इस रूप से एंसर हम लोगों कहा आया 493 और एक दो कुश्चन देखें मान लिजी अब इस रूप से आपको दिये हुए रहते हैं 9999 पलस 999 पलस 99 पलस 9 इस एक्वल टू है तो अब यहां अगर देखें तो 9 देखें चार बार है तो 9 गुना 4 36 रेस देखें 3 हो जाएगा फिर 3 बार मिलेगा तो 9 37 में 3 को जोड़ेंगे तो 30 आएगा तो 0 रेस टाप का 3 बच जाएगा फिर 2 बार है तो 18 18 में आप अगर 3 को जोड़ेंगे तो 18 321 बच जाएगा 2 लास्ट में 9 और 2 क्या हो जाएगा 11 एंसर जो हम लोगों का होगा वो देखे हो गया 11106 सेम डीजिट अगर रिपीट होता है तो गुना के माध्यम से आप उस कोश्चन को जल्दे हल कर सकते हैं और एक कोश्चन देखें मान लिजिए अब दिये वे रहते हैं आपको 55555 पलस में दे रहते है 555 फिर पलस में 555 पलस 5 इस इक्वल टू वार चार बार, तीन बार, दो बार, एक वार ये दिमाग में नहीं रखना है दिमाग में कैलकुलेशन कोश्चन मनाते हैं वक्ति ये देखना है एक आई पलस पे कितना बार, दाई पलस पे कितना बार, शेक्रा पलस पे कितना बार जैसे इस कोश्चन में चलें एक आई पलस पे देखें चार बार है तो पांच गुना चार कर लिए, बीस हो गया बच गया कितना दो फिर अगर दहाई प्लेस पे जाएंगे तो इन तीनों में है तो पांच गुना तीन पंद्रह पंद्रह और दो को जोड़ेंगे तो शत्रह आ जाएगा रेस्ट एक बचे गाए फिर सेक्रा के प्लेस पे भी अगर हम लोग चलें तो इस तीनों में मवजूद है तो तीन है तो फिर आपको पांच गुना तीन ही करना होगा तो पांच गुना तीन पंद्रह हुआ और एक रेस्ट है देखे तो पंद्रह एक शोलह हो जाएगा फिर रेस्ट बच जाएगा आपका एक और 1000 के प्लेस पे अगर जाएंगे तो केवल यहां है तो यहां 5 है और एक आप का बचा हुआ था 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 पां एक 6 हो गया और लास्ट में इस प्लेस पे 10,000 के प्लेस पे अगर चले तो केवल 5 है तो इण सडम लोगों का देखिए आया इस रूप से ऐसे question को हम लोग बनाते हैं तो यही जो हुआ यह हम लोगों का क्या हुआ सामानी संख्या का जोर हुआ अब हम लोग इस टाइप का कुछ पहले example कर लेते हैं फिर अगला टाइप decimal number पे बढ़ेंगे आईए question देखा जाए आईए हम लोग question number first का solution देखें यह देखें पहला question लिखा हुआ है 5678 प्लस 9123 प्लस 7917 एड करें गर देखें आठ तीनी 11 11 में अगर 7 को आप जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा 18 18 के बदले 8 लिख लेंगे रेमेंडर क्या हो जाएगा एक एक वचावर हैगा यहां से जोड़ें 7,1,8,8,2,10 10 और 1,1,11 फिर देखें एक वचावर हैगा 6,1,7 होगा 7,1,8 होगा 8 और 9 को अगर आप जोड़ते हैं तो 9,8,17 फिर रेस्टेक होगा यहां आप add करने 5,1,6 हो जाएगा 6 और 9 को जोड़ेंगे 15 हो जाएगा और 15 में आप 7 को जोड़ते हैं तो यह आपका 22 हो जाएगा तो answer हम लोगों का आएगा 22,718 इस उपसे पहले question का answer हुआ हम लोगों का 22,718 दूसरे question में अगर हम लोग चलें तो दूसरा question में देखा जाए हाँ, 5 में 9 को जोड़ेंगे तो 14 हो जाएगा 14 हो और 8 को जोड़ेंगे तो 22 हो जाएगा और 22 में 5 को अगर आप जोड़ लेते हैं तो 27 हो जाएगा बचेगा कितना? 2 आप यहीं add कर लें तो 3 और 2 देखिए 5 हो जाएगा पांच में साथ को जोड़ेंगे फिर बारा हो जाएगा बारा में नो को जोड़ेंगे तो इकीस हो जाएगा इकीस और आठ को जोड़ेंगे तो उनतिस हो जाएगा फिर बचेगा दो यहाँ पैड कर लें 8 और 2 10 हो जाएगा 10 3 13 हो जाएगा 13 में आप 5 को अगर जोड़ते हैं तो यह 18 हो जाएगा यहां तो कोई सेक्रा के प्लेस पे था ही नहीं तो 18 के बदले 8 लिख लिए बचे गया हम लोगों का ही फिर यहां से आजाएं तो 9 और 1 10 हो गया 10 और 1 को जोड़ेंगे देखे 11 हो जाएगा फिर रिमेंडर बचा हुआ रहेगा एक और लास्ट में आप इस दो में एक को जोड़ लेंगे तो यह 3 हो जाएगा इन सर्म लोगों का दूसरे कोश्चन का देखे कितना जाएगा 31897 इस दो सर्म लोगों का दूसरे कोश्चन का हुआ 31897 आए तीसे कोश्चन में चलें रिपीटेड वाला देखिया भी हम लोग काम चिखे हुए थे सबसे पहले अगर देखा जाए तो छे देखे एक आई प्लेस पे कितने बार है पांच बार है तो छे गुना पांच करेंगे कितना हो जाएगा तीस रिस्ट क्या बचेगा तीन फिर जिए अगर देखा जाए तो चार बार है तो छे गुना चार चौविस हो जाएगा चौविस और तीन को जोड़ेंगे तो 27 हो जाएगा बच जाएगा आपका दो फिर आप आजाएं तो यहां सेकरा के प्लेस पे तीन बार मिलेगा तो छे गुना तीन अठारा हो जाएगा और अठारा में जब आप दो को जोड़ेंगे तो ठारा दो बीस हो जाएगा फिर आपका दो बचा हुआ रहेगा फिर छे गुना दो करेंगे बारा बारा और दो चौदह हो जाएगा रिमेंडर आपका एक हो जाएगा लास्ट में छे और एक को जोड़ेंगे तो यह शात आजाएगा ते इंसर हुआ इस लूप से फ़ोटय को जाएगा बज जाएगा तो सत्या और दो को जोड़ेंगे तो यह आपका 23 हो जाएगा बच जाएगा दो अब गवच से देखें तो सेकरा प्लेस पे भी साथ बार है ऐसा नहीं कि तीन वार है तो फिर दो बार लेना हुआ देखना होगा आपको एक वा तो फिर साथ गुना तीन करेंगे 21 हो जाएगा और 21 और 22 को जोड़ेंगे तो 23 आजाएगा और फिर आपका बचा हुआ रहेगा दो अल्लास्ट में साथ और दो को अगर आप जोड़ देते हैं तो यह न हो गया तैंसर आपका देखे आ गया 9 3 3 8 उसके बाद अगर हम लोग यहां से चलें तो आव पाँचवे नमबर कोश्चन of में चलते हैं हम लोग हुआ अगर देखा जाए तो आठ अट अठ जोला आठ यहां से आप बारी बारी ते इसको कर तो 5 बार देखें के, फिर एक जोर yapmış आपका 8. यम भी आप का जाएगा आपका 8. तो इस रूप से आपका पांचो कोस्टन का इंसर हो गया। अब हम लोग इसी वह पढ़ेंगे दर्शमलब संक्राइओं का जोर। तो हम लोग सीखते हैं अब डेशिमल संक्याओं का जोड़। अब यहां से आगे बढ़ें और अगला जो इसी में इडिशन सब्ट्रेक्शन में जो हम लोगों का अगला टॉपिक होगा वो देखे होगा देशमलब संक्याओं का जोड़। एडिशन ओफ डेशिमल नंबर्स देशमलब संक्याओं का जोड़। देशक्याओं में अगर देखा जए अडिशन में तो दो टाइप बनता है एक ताइप फरस्य अगर देखें जब डेश्मल पॉइण्ट केवाद दिजिट यक्वल और दूसरा चीज ज 17 सब्सक्राइप करने में कमें या जोड़ा और तियुक्त in टिक और एडिशन करते वक्त 297 निन Pierre थी देशिसं संंख्याша जोर घटाओं कर रहे थे उसी परकार इन्विक ख jumpsir करते रहेंगे और जिस समय क्रॉस करेंगे वहां डिश्माल लगा देंगे जैसे यहां से अगर हम लोग काम करते तो 5 और 1 देखे क्या हो हो जाएगा 19 के लिए 9 लिखेंगे बच जाएगा एक पॉइंट क्रॉस कर रहे हैं तो पॉइंट हम लोग यहां लगा दी अब एक बचा हुआ है तो यहां से एड करें छे और एक साथ होगा साथ और आठ पंद्रह होगा पंद्रह में पांच को जोड़ेंगे 20 आएगा तो 20 के लिए 0 लिखें बचिया कितना 2 अब यहां से आप एड करें अगर तो पांच और दो देखें साथ हो जाएगा और तो कहीं कोई जोडने वाला डाटा है नहीं तो इंसर देखें हम लोगों क आया 70.99 इस रूप से और एक कोश्चन देखें देख लेते हैं मान लिजे रहता 3.695 पलस में दिया हुआ रहता 5.981 पलस में रहता 31.609 इस इक्वल टो वाट डेशमल के बाद 3 अंक है यहां भी डेशमल के बाद 3 अंक है यहां भी डेशमल के बाद 3 अंक है आप डिरेक्ट जैसे समानी संक्या को जोड़ते थे इसको भी आप एड़ करेंगे यहां से अगर देखे तो 5 और 1 6 हो जाएगा 6 और 9 को अगर आप जोड़ते हैं तो 9 और 6 देखिये 15 हो जाएगा परिमिंडर कितना वन आ जाएगा आपका अब इसको अगर जोड़े यहां से तो 9 और 1 दस दस और 8 और 18 हो जाएगा 0 जूटेगा तो 18 ही रहेगा बचेगा कितना एक अब 6 और 1 को जोड़ेंगे 7 होगा 7 में 9 को जोड़ेंगे तो 16 होगा 16 में 6 को जोड़ेंगे तो 22 हो जाएगा 1 क्रोस कर रहे है पchied लगा दिये बझ जाएगा 2 आप यहां से एड़ करें 3 2 5 होगा 5 5 10 होगा 10 और 1 देग देखे 10 ख़े गारा आएगा तो इसके लिए एक लिख एंगे एक बचा हुआ रहेगा तो तीन और एक चार हो जाएगा तो एंसर हुआ 41.285 तो इस रूप से हम लोग जब डेस्मल के बाद अंक बडाबर होगा तो इसी संख्याओं को जोड़ेंगे इसी में अगला जो टाइप आपका बनता है यहां कुश्चन का कि जब डेस्मल के बाद अंकों की संख्या अलग अलग हो नंबर अप डेस्ट जो है वो डिफरेंट अगर आता है जैसे माल ने रहता 7.85 पलस दियो वे रहते 6.713 पलस माल ने जे लिए रहते 36.9 इसको अगर एड करना है तो आपको केवल एक चीज चीज सीखना है कि मैक्सिमुम अगर देखा जा ness है कितनी तीन उंक समझेंगे और इसके लिए समझने के लिए क्या करना है कि अगर 7.85 है यह आप चाहें तो इसको इस रूप से लिख सकते हैं यह आपको पता है कि decimal संक्या में decimal point के वाद last में 0 का कोई मतलब नहीं बनता है वहाँ 1-0 रहे, 2-0 रहे, 10-0 रहे, 50-0 रहे कितना भी 0 हो उसका कोई मतलब नहीं होगा तो हम लोग यहां maximum जो समझेंगे तीन अंक है यहां भी करेंगे तो इसको इस रूप से जीरो करते और यहां भी देखे डबल जीरो करते आपको लेकिन question में ऐसे अब लिखने का habit नहीं डालना है जब offline examination हुआ करता था तो उसमें लड़कों को बताया जाता था कि copy पे ही रहा है और online examination में आप screen face रूप से 0 को लिखने ही सकते हैं तो आपको अपने दिमाग में set रखना है कि हम लोग last में एक 0 देख रहे हैं और यहां last में हम लोग double 0 देख रहे हैं अब add अगर करेंगे तो फिर अगर 0 यहां एक है और यहां 2 है तो सब में decimal के बाद 3 अंक हो गय तुझे से समानी संक्या का काम करते थे उसी प्रकार इसका भी करेंगे तो 0 पलस 3 पलस 0 करेंगे तो देखे 3 हो जाएगा फिर second place पे देखें यहां क्या मिल रहा हैं को 5 और यहां क्या है 1 तो 5 और 1 को जोड़ेंगे 6 जबकि यहां तो 0 ही रहेगा यहां से 6 लिखा जाएगा फिर इसमें अगर आएंगे तो 8 और 7 को एड़ करेंगे तो 15 हो जाएगा 15 और 9 को जोड़ेंगे तो 24 आएगा और 24 के लिए 4 को लिखे 2 आगे चलागे और इसमें एड़ करने आप उसको 7 और 2 9 हो जाएगा 9 और 6 को अगर आप जोड़ते हैं तो यह फिर 15 हो जाएगा और 15 म इस रूप से और एक कुश्चन पहले हम लोग देखें मान लीजे रहता 25.63 प्लस में दिया हुआ रहता 8.1797 और प्लस में दिये रहते 135.6 इस एक प्ल टू अगर करेंगे तो क्या जाएगा से यहां जैगा से जिरो पुर अगर देके तो यहां का डैबल जीरो है तो फिर जीरो प्लस नाइन पलस जीरो करेंगे तो भी क्या जाएगा 9 अब यहां से एड़ करेंगे कहाई हो जाएगा तो साथ और तीन को जोडेंगे तो यह 10-0 रिस्ट बज़ियाग और तब यहां से जोड़ेंगे तो 6-7 हो जाएगा शाथ-8 हो जाएगा और 8 में इस 6 को जोडーテ तो यह चौदर, पॉइंट क्रोस कर रहे हैं, तो पॉइंट लगा लिए, बचाओ आपका एक है, ते हाँ आप एड कर लें, पांच एक छे हो जाएगा, आच छे चौधा हो जाएगा, चौधा में पांच को अगर आप जोड़ते हैं, तो यह उन्नीस आ जाएगा, रेस्ट आपक हम लोग कुछ कोस्टन देखते हैं। हम लोग देखें हैं पिछे अभी हम लोग देखें ऐसा काम की कि होगे थैं लिए समान चंप्धक को जोड़ते थे उस वप से इसको जोड़ेंगे तो 5 और 7 12 पॉंट्ट लगा दिये फिर आगे जोड़ते जाएं एक बचा हुआ है तो तीन और एक चार हो गया चार बारा हो गया अगर साथ को आप जोड़ते हैं तो उनीस आज जाएगा नो लिखेंगे एक बचा हुआ रहेगा यहां एड कर लें छे और एक साथ हो जाएगा साथ और देखे यहां आठ आ जाएगा और उसके बाद यह 9 हो गया और इस रूप से इसका एंसर हुआ देखे 989.8989.8 इसके बाद हम लोग अगले कोश्चन में चलें तीन अंके हां भी तीन अंके हां भी तीन अंके हां भी सामानी संख्या कितर ही आपको काम कर लेना है आजाएं हो जाएगा इस टेक हुआ पांच एकचे होगा छे एक साथ होगा यहां से जोड़ लें आठ एक नह होजाएगा नौ छे पंद्रह हो जाएगा 15 और तीन को जोडेंगे तो 18 हो जाएगा पॉंट क्रास कर रहे हैं तो पॉंट लगा दिये रिमेंडर एक बचा हुआ है तो साथ 18 लेंगे 8513 लेंगे और planets 13 में अगर आप यह अपको जोड लेतेँ हैं तो 21 हो जाएगा 2 बचा हुआ रहेगा यहां से जोड लें 2,1 हो जाएगा 12 में 8 को अगर जोडते हैं आप तो 20 आ जाएगा और इस रूप से एंसर हुआ 201.855 तो दूसरे कुष्चन का एंसर आपका है 201.855 अज जहें तीसे कुष्चन में हम लोग चलें यहां देखें तीन अंक तीन अंक सम्में तीन तीन अंक है य 9,10,5,15 और 6 को जोड लेंगे तो 21 आ जाएगा 2 बचा हुआ रहेगा इसको आगे लेके चलें 8,2,10,10,13,13,13 और 7,20 के लिए 0 लिखेंगे 2 बच जाएगा 7,2,9,9 और 3 देखें 12 होगा 12 में 9 को जोड़ेंगे तो 21 आ जाएगा रिमेंडर आपका 2 बचा हुआ रह जाएगा और 3 और 2 को जोड़ेंगे तो 5 हो जाएगा एंसर देखें हम लोगों कहा जाएगा 510,13 तो इस कोशिशन का एंसर हुआ 510,13 इसमें चलें तो एक अंक है दो अंक है और यहां कितना 3 अंक है अलग अलग अंक है लास्ट में क्या समझना है जीरो समझना है यहां डबल जीरो यहां सिंगल जीरो है तो आप इसमें अगर देखें जीरो पलस जीरो पलस टू देखें क्या हो जाएगा टू दूसरे पलेस पे आएंगे तो 0 पलस क्या मिलेगा 7 तो यह 7 होगा 7 में 8 को जोड़ेंगे तो 8 और 7 15 रेस्ट बच जाएगा आपका कितना ए यहां से अगर एड करें 6-7 होगा 7-8-15 होगा 15 में 6 को अगर आप जोड़ते हैं तो 21 आएगा पॉइंट क्रोस कर रहे हैं तो पॉइंट लगा देना है दो बचा ओवा रहेगा 5-2-7 हो जाएगा 7-3-10 हो जाएगा 10 और 5 फिर आप 15 कर लेंगे और 15 के बदले 5 लिखे लेंगे और फिर रिस्ट आपका बच जाएगा एक फिर यहां से चलें तो 2-1-3 हो गया 3-3-6 हो गया और 6-3-9 हो जाएगा और लास्ट में फिर अगर यहां देखा जाए तो एक और नो देखे दस है तो एंसर आपका 1095.152 तो इस कुस्टिन का ऐंसर हम लोगों का हुआ 1095.152 आएगा अगले कुश्चन में हम लोग चलें 4 अंग assess और है 2 आंक है यहां 3 अंग है सम में 4 पह देखने यहां 00 है यहां सिंगल 00 लास्ट में समझे इस इस पलस जीरो पलस गेर रहा हो यहां से अगर करेंगे तो देंगे 6 और 0 पलस एक करेंगे तो 6 और 1 सात हो जाएगा फिर 30 से प्लेस पे चलें तो 3 में देखे जोड़ा जाएगा 5 और 7 तो 12 तरे Speasics 1 बचे जाएगा यहां से अगर आज है तो साथ और एक 8 हो गया 8 और 8 16 हो गया 16 और 1 17 हो गया और तब रिमेंडर आपका एक बचावर हैगा 9 और 10 हो गया 10 4 14 हो गया 14 मैं 9 को जोड़ेंगे तो तैसा जाएगा रेस्ट आपका 2 होगा 2 2 4 हो गया 4 3 7 हो गया तो इन स्रम लोगों का देके इस कुष्चन का हुआ 73.7278 तो इस अगला चीज है डेश्मल के बाद अभी हम लोग दो टाइप का चीज सिखहे आप सिखे समानी संख्याओं को जोरना और आप सिखे दसमलब संख्याओं को जोरना अब हम लोग इसी में शिल्खते हैं भिन संख्याओं का एडिशन भिन में अगर देखा जाए तो सबसे पहले एक दो चीज हम लोग यहां समझ लें कि भिन हम लोग अगर देखें तो इसमें दो टाइफ का भिन भिन जिसको आप फ्रेक्शन कहते हैं फ्रेक्शन पर और भी ढेश सारा काम हम लोगों को करना है सिम्प्लिफिकेशन न चैप्टर में जब हम लोग fiquei जई फ्रेक्षन सब्फ्रेक्शन सेखें गे तो हम लोग भिन के बारे में और अधिक के रुप में लिखा हुआ हो शाथी साथी इजलेस देन क्यों हो वही आपका क्या कहलाता है fraction कहलाता है अब एक सवाल जिसे आप अगर 2 by 7 लिख लेते 1 by 3 लिख लेते 9 by 13 लिख लेते तो यह सारा जो हम लोगों का है वो क्या कहलाएगा fraction कहलाएगा लेकिन सपोज करें आप लिखा हुआ ऐसा भी देख लेते हैं 7 by 2 देख लेते हैं 13 by 9 देख लेते हैं इसको भी नॉर्मली हम लोग भिन संक्या कहलेते हैं लेकिन अगर भिन में देखा जाए तो इसी के लिए 2 पार्ट बनाया गया भिन अगर देखे हैं तो औरिजनल में यह आपका fraction होगा जहां P is less than क्यों होगा वही आपका fraction है लेकिन ऐसी संक्यां को भी आप भिन कहते हैं इसके लिए 2 type भिन का बनाया गया है जिसमें एक आपका कहलाता है proper fraction और एक आपका कहलाता है improper fraction fraction का दो पार्ट हो जाता है एक आपका कहलाता है proper fraction और एक आपका कहलाता है improper fraction वैसा fraction जिसमें P, P यानि कहने का मतलब हो उपर वाले को आप अंस कहते हैं नीचे वाले को हर कहते हैं numerator हुआ, denominator हुआ यदि numerator denominator से छोटा होता है तो वो कहलाता है proper fraction और यदि वो बड़ा हो जाएगा तो वो क्या कहलाएगा इंप्रोपर फ्रेक्शन अनुचित भिन उचित भिन और अनुचित भिन तो अनुचित भिन इसलिए नाम दे दिया गया है कि 7 by 2 पॉसेबल नहीं है फ्रेक्शन के रूप में फ्रेक्शन का मतलब होता है 2 by 7 का मतलब होगा 7 में 2 1 by 3 का मतलब होगा 3 में 1 9 by 13 का मतलब होगा 13 में 9 7 by 2 का मतलब 2 में 7 तो 2 में कभी 7 हो नहीं सकता है इसलिए वो पॉसेबल नहीं है इसलिए उसका नाम हो जाता है अनुचित भिन इंप्रोपर फ्रेक्शन और सवाल एक होता है कि अगर ये अनुचित भिन्न है भिन्न नहीं है तो इसका मतलब कुछ न कुछ तो होगा तो ये ओरिजिनल में होता क्या है इसको पहले अगर देख लें तो 7 by 2 को आप ये लिखना जानते होंगे इससे भाग लगाते हैं देखे तीन बार में लगता और इसको हम लोग इस रूप से भी लिखते हैं तो ये इसका देखे पुर्णांग का पार्ट हो गया इंटीजर का पार्ट हो गया और ये आपका फ्रेक्शन का पार्ट हो गया है तो इंटीजर पार्ट और फ्रेक्शन पार्ट को जब एक साथ मिला के लिखते हैं तो यही एक वटे दो कहने का मतलब कि हां लिखा हुआ है 3 पलस 1 वाइ 2 इस दोनों के बीच में एक साइन चुपा हुआ है और वो साइन देखे किस चीज का है पलस का है तो अगर इस रूप से नंबर है यह क्या कहलाता है मिस्स संख्या कहलाता है जिसमें इंटीजर का भी पार्ट होत जो उड़ते है इसे नंद फीचा हुआ होता है सात और बते में दूब यह इसा सारा कम्पाउंड नंबर मिस्स संख्या सन्युक्त संख्या को पी वाइक्यू के रूप में जब करी कि आया गर्वाके मतलब इस यह थोड़ा सा आप आनिकारी दिए कि आप भिन को समझते रहें कि प्रोपर फ्रेक्शन क्या होता है और इंप्रोपर फ्रेक्शन क्या होता है इसमें हम लोगों को जोड़ घटाओं में एडिशन सब्स्रेक्शन में प्रोपर फ्रेक्शन और इंप्रोपर फ्रेक्शन दोनों का सेम ही टाइप से काम कर लेना है यहां जो हम लोग सीखेंगे एक टाइप वन में टाइप वन में सीखेंगे वैसे फ्रेक्शन को एड करना जिसका डिनोमिनेटर सेम हो जिसका डिनोमिनेटर नीचे वाला हर जो भी आपके हैं जिससे मान ले रहता जो भी आपका फ्रेक्शन है सबका डिनोमिनेटर देखें कितना है थार्टी वन अगर इस रूप से है आप यह जानते हैं कि लेकर काम किया जा सकता है लेकिन यहां उसका जौरत नहीं है केवल देखें जैसे ही देखें कि डिनोमिनेटर सेम है तो एडिशन केवल नीमेडेटर का किया जाएगा इसको जोड़ेंगे देखे 7 8 15 होगा 15 दो 17 होगा 17 और 18 होगा तो एंसर जो हम लोगों का होगा 18 और जोड़ेंगे डिनोमिनेटर को सेम तो सेम रखेंगे यह केवल ध्यान देना एक और कुश्चन अगर यहां से देखें माल लिजी अब इस सुपसे देते 5 by 21 फिर मालने लिग दिए 19 by 21 फिर मालने लिग दिए 4 by 21 अब इसको अगर आप एड करेंगे तह 5 और 19 को अगर आप जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा 24 24 और 24 को अगर जोड़ते हैं तो 28 और बटे में कितना 21 अब इसको आप चाहें तो यहां देखें 28 और 21 इसमें common factor भी मौजूद है यानि कोई संक्यात से अगर यह cancel होता है तो cancel भी आप चाहें तो यहां कर लें या फिर आगे कर लें अ आपके objective examination में बहुत कुछ आपको option पर depend रहना होता है कि किसको answer बनाए अगर 28 और 21 इस answer रहता तो वही answer हो जाता है cancel करके 4 by 3 लिख दिया तो इसको answer बनाएंगे लेकिन यह देखें अंस जो है वह हर से क्या है बड़ा है अगर अंस हर से बड़ा होगा तो यह improper fraction होगा और improper fraction को normally हम लोग इस रूप से नहीं लिखते हैं इसके integer part को always अलग करके ही लिखा जाता है तो इसका अगर हम लोग question हमको करना होता answer हम लोग क्या लिखते है एक पुर्णांग के एक वटा ती इसी में यह हम लोगों का कहानी था कि जब denominator क्या होना चाहिए equal होना चाहिए अब इसी में एक और question देख लें माली जी हम आपको अब ऐसा दे देते पाच वटे 24 दे दिये पलस 7 वटे 29 दे दिये पलस 3 वटे 11 दे दिये पलस फिर अगर देखा जाए 19 वटे 24 दे दिये और फिर पलस 22 वटे 29 दे दिये इस इक वट वाट इस question को अड़ करना है तो topic अभी देख रहे हैं हम लोग type जो देख रहे हैं कि denominator equal होना चाहिए लेकिन यहां तो अलग अलग denominator भी है लेकिन जब भी इ इक से जायदा देखिए आपका fraction है जिसका denominator से इसका तो काम किया जा सकता है एक सा यहां देखे 24 यहां 24 तो इसको दोड़े 19 और 5 कितना होगा 24 तो इसके बदले देखे हम लोग लिखते 24 वाट 24 पलस उसी परकार इस दोनों का अगर काम करेंगे तो देखे 22 और 7 को एड करे होगा और शाथ ही साथ देखे 3 वाई 11 होगा अब इसका वैल्यू आपको पता है कि यह वन है यह वन है एक पलस एक को जोड़ेंगे कि हो गया दो और पलस में कितना 3 वटे 11 तभी आपको एक आइडिया दिये थे compound number का कि बीच में पलस साइन आपको इच्छा है आपको रहन नहीं है तो आप इसको अगर हटा दें लोग लिख लेते हैं दो पुर्णांग का 3 वटे 11 इस रुप से इसका इंसर हुआ दो पुर्णांग का 3 वटे 11 हम लोग अब इस टाइप का पहले कुछ कुश्चन देख लेते हैं तब अलग-अलग denominator वाले पे काम करेंगे हम लोग पहले उसका कुछ कुश्चन देख लेते हैं सबका denominator देखे क्या लिखावा है 29 एड करेंगे किसको numerator को जोड़ें यहां से 7 और 6 को जोड़ेंगे देखे क्या हो जाएगा 13 और 3 को जोड़ लेंगे तो 13 और 3 क्या हो जाएगा 16 तो इंसर क्या हो जाएगा हम लोगों का 16 by 29 प में 6 को आप एड अगर कर देते हैं तो 29 प्लस 6 अगर करेंगे तो यह क्या जाएगा 35 बटे में कितना 25 यह आपको बताया गया कि अगर कोई common factor है तो आप उसको cancel करेंगे तो दोनों देखिए cancel होता है 5 से 7 बार में यह 5 बार में तो 7 by 5 आप लिखें लेकिन अगर numerator अधिक है इस रूप का अगर option रहता तो answer होता है लेकिन normally आपको ऐसा मिलेगा नहीं तो यहां अगर भाग लगाएंगे तो क्या लिखा जाएगा एक पुर्णांग का दो बटे 5 वान टू बाई 5 उसके बाद आजाए अब इसमें अगर देखें तो यह दोनों का देखिए denominator आपका same to same है तो इसको अगर add करेंगे तो 29 और प्लस में 8 अगर आप कर लेते हैं क्या जाएगा 37 तो 37 वाई 37 अगर करेंगे तो कितना हो जाएगा 1 और प्लस में बताएं क्या बचा वड़ाएगा 5 वाई 13 एक पुर्णांग का पांच वाटे 13 है इसमें अगर चलें तो यह देखिए यह दोनों का denominator सेम है यह दोनों का denominator सेम है इसके लिए 54 और 41 को अगर जो एड करते हैं तो क्या आजाएगा 95 95 वाई 95 क्या हो जाएगा 1 प्लस कर लें फिर यहां से देखिए यह 40 40 तो एड करेंगे 33 प्लस 7 को तो यह देखिए 40 होगा तो फिर 40 वाई 40 तो यहां भी देखिए 1 आप कहा जाएगा और तब प्लस में क्या बच जाएगा 2 वाई 7 एक और एक को जोड़ेंगे तो दो हो गया तो एंसर क्या लिखेंगा हम लोग 2 पुर्णांक 2 बटे 7 इस तरीके से इस को सिन का एंसर हुआ 2 पुर्णांक 2 बटे 7 इस ही में अब हम लोग देख लेते हैं कि अलग-अलग डिनोमिनेटर अगर रहेगा तो उसका एडिशन का काम किस तरीके से हम लोग करेंगे डिनोमिनेटर अगर अलग-अलग हो तो आई एसी में सिखते चलते हम लोग अब देखें माली जे रहता 1 by 3 पलस में रहता 2 by 5 और इसको एडि करना रहता डिनोमिनेटर अलग-अलग है बेसिक रूप से अगर देखा जाए तो जब तक डिनोमिनेटर सेम नहीं हो सकता है तब तक आप उस फ्रैक्शन को एडि नहीं कर सकते कहानी मुलत है यह है अब य इसका डिनोमिनेटर देखें तीन है और इसका कितना है पांच तो तीन पांच को यहां अगर गुना करेंगे तो देखें कितना हो जाएगा पंद्रह इसको अगर हम लोग तीन से गुना करेंगे तो भी क्या जाएगा पंद्रह इसके डिनोमिनेटर को यहां से गुना कर दि यानि यह जो 1y3 था इसका रूप बदलके हम क्या लिख सकते हैं 5y50 उसी रूप से यहां से भी अगर देखें तो इसको 3 से गुना किये थे तो यह 15 आया था तो यहां भी 3 से करते तो क्या हो जाता छे डिनोमिनेटर दोनों का देखें सेम हो गया तो एड हम निमिरेटर को करे हैंगे तो 6 और 5 क्या हो जाएगा 11 और नीचे है 15 तो इस रूप से डिनोमिनेटर को सेम किया जाता है तो जब आप डिनोमिनेटर सेम करते हैं तो वो फ्रेक्शन सजाती फ्रेक्शन हो जाता है और एक गुरूप का सेम गुरूप का फ्रेक्शन होता है जिसका कि मैथमेटि step करने का जोरत आता नहीं है आप डारेक्ट रिसी में कहते हैं कि इस दोनों का क्या करेंगे हम लोग ले लेगे तो अगर इस दोनों का अप लेंगे तो फिर देखेए वह ती हैं कितना आ जाएगा 15 और तब क्या करें नीचे वाले से भाग लगाते हैं और उपर वाले से मल्टिपिलाई करते हैं तो तीन से भाग लगाएंगे तर पांच होगा 5 गुना 1 देखिए 5 होगा और उसी प्रकारि यहाँ से अगर देखे हैं तो पांच से भाग लगाएंगे 3 गुना 2 छे होगा और तभी 11 बटे 15 लिखेंगे तो इस रूपचे आप फरेक्शन का काम करते हैं और एक दो सिख लें मान लिजे टू बाई सेवन दे दिए पलस में अगर देखें तो थ्री बाई फाटीन दे दिए पलस में देखें फाइव बाई ट्वेंटीवन दे दिए अब इसको एड़ करना है हैं लोगों को डी नौवामनेटर का एलसीम लेंगे तो निचे वालेंगे आभ नीचे बाले इंस से भाग लगाएंगे 10 अगर आड करते हैं तो बारहनु कितना हो जाएगा एनगी और 10 कितना हो जाएगा 31 और बटे में कितना कर लेंगे 42 तो इस रोप से अलग-अलग denominator वाले का काम हम लोग LCM निकाल के करते हैं अब हम लोग ऐसा कुछ question देखेंगे आई हम लोग देखते हैं हाँ अलग-अलग denominator है सबका solution हम लोग करते हैं आजाई अब इसका अगर solution किया जाए तो 3 और 7 और 11 इन सभी का अगर आप LCM ले ले लेते हैं तो यहां से देखें 7 गुणा 3 जब भी कोई common factor मौजूद नहीं होता है तो direct आप उसको multiply कर लें साथ गुणा 3 हो जाएगा 21 गुणा 11 करेंगे तो यह आपका देखें कितना जाएगा 231 दो सो एकत्यस अब अगर हम लोग आगे बढ़ें इसमें तेहां हम लोग क्या करते हैं इससे भाग देखें लगाएंगे तीन से अगर आप इसमें भाग लगाएंगे तो 77 इंटू हो सब्सक्राइगा 154 एक सो चोवन हो जाएगा 14 चोदा और 15 फिर उसी परकार अगर साथ से भाग लगाते हैं ते 11 गुना 3 अगर देखा जाए ते 13 हो जाएगा फिर पलस अगर करें ग्यारा से भाग लगाएंगे तो सत्याए 20 और गुना में देखें 9 अगर करेंगे हम लोग तो यह आपका 189 आजाएगा इसको अगर आप एड़ कर लेंगे 4,3,7 और 9 को जोड़ेंगे 9,7,16,6 रेस्ट एक हो जाएगा 8,9,3,12 और 5,17 रेस्ट एक हो जाएगा 1,1,2,1 तो 3,7,6 बटे में आया 2,3,1 इससे भाग लगाएंगे एक वार में घटा इसको 6 में घटे का 5 होगा 7,3 गटे का 4 होगा 145 और बटे में आएगा 271 तो 376 बटे 231 कर लें या फिर इसी को आप लिख सकते हैं एक पुर्णा के 145 बटे 231 आई अगले कोश्चन में चले 12 का 6 का 4 का 3 का LCM बताएं LCM कितना ले लेंगे 12 से भाग लगाएंगे तो यह शेवन हो जाएगा 6 से 5 गुना 2,10 हो जाएगा 4 से भाग लगाएंगे तो 3 गुना 3,9 हो जाएगा और 3 से भाग लगाएंगे तो यहां 4 मिल जाएगा सब को अगर आप जोड लेते हैं तो 9,4 और 9 को जोड़ेंगे 13,13 और 10 को अगर जोड़ेंगे तो 23 हो जाएगा और 23 में अगर आप 7 को जोड ल तो बिखे सकते हैं 23 रूप से हम लोगों को ऑंसन ऒेंअ है थू बैक दलें है थैस्टिक हुआ में तरस सा क्षेए 15 तिस और 35 स्ट ज καιनफ पंडरह 32 श्या लैंगे दो कितना बौ ट्यूरह 716 9 और 6 देखे 9 6 15 पांच रेस्ट एक हो जाएगा फिर 3 एक 4 2 4 2 6 हो जाएगा 6 6 12 125 बटे 90 हो जाएगा पांच से आप चाहें तो कैंसल करके 25 बटे 18 लिख सकते हैं या एसी को एक पुरणा अंक 7 बटे 18 भी लिख सकते हैं तो इसे हम लोगों का 7 बटे 18 हुआ उसे प्रकार आप चौते कोश्शन है के स्वालूशन पर हम लोग चले तो चौता कुश्शन अगर देखा जाए तो चौता कोश्शन देखिंगे हम लोगों का कहऊ रहा है है 1 by 2, 2 by 3, 3 by 4, 4 by 5 इन सभी का आपको निकालना है एड करना है सभी को LCM अगर गौर से देखा जाए तो LCM इस सभी का देखे कितना हो जाएगा 2, 3, 4 यहां दो का काम करना नहीं है 4 गुना, 3, 12 गुना, 5 करने LCM देखे कितना हो जाएगा 60, 2 से अगर भाग लगाएंगे तेहां देखे हो गया 30, 3 से अगर भाग लगाए तो 20 गुना, 2 करेंगे 40, 4 से अगर भाग लगाएंगे तो 15, अग गुना, 3 हो जाएगा 45, 5 से अगर भाग लगाएंगे तो 12 गुना, 4 करेंगे तो और तालिस और छे से अगर भाग लगाएंगे तो दस और गुना पांच होगा पच्छास अब इन सभी को अगर आप एड कर लेते हैं तो आट पांच तेरह रेस्टेक हो जाएगा पांच एक छे चार दस चार चोदा चार अठारह और तीन एक कीस हो जाएगा और बटे में 60 हो जाएगा इसको आप चाहें तो तीन से तो कैंसल करी सकते हैं तीन से ये 20 बार में तीन से अगर इसको कैंसल अगर आप करेंगे तो ये 71 हो जाएगा तो 71 बाइ 20 लिखें या 20 से भाग लगाएंगे तीन बार में 60 हो जाएगा बचे गाई ग्यारह तो एंसलम लोगों का आएगा तीन पुरनांग ग्यारह बटे बीश